ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचैता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है बहुत से लोग हैं जो कहते हैं कि गुरुजी कुछ ऐसा मंत्र दीजे जिससे कि हमारे परिवार की रक्षा हो जाए रक्षा कुछ ऐसी कि जो किया कराया है या जो करने वाला है या जो कोई हमसे द्वेश भावना रखते हैं वो हमारे कुछ बिगाड़ ना पाए अक्सर मैं देखता हूँ कि लोग तरह तरह की क्रियाएं करकर लोगों को बर्बाद कर देते हैं और ऐसे टोने टोटके बहुत ही प्रचलित हैं जिससे कि आप दूर बैठे कहीं भी किसी का अहित कर सकते हैं तो ऐसा करना वरजीत है हमारे शास्त्रों में लेकिन फिर भी आज कल के युग में भी ऐसी क्रियाएं की जा रही है तो इससे बचने के लिए मैं आपको एक रामबान ओशत दूँगा जो कि आपको और आपके परिवार को बचा लेगी तो आपको करना क्या है कि ये जो मंत्र मैं दे रहा हूँ इसका हर अमावस्या और पूर्णिमा पर आपको एक छोटा सा हवन करना होगा अब हवन कैसे करना है कि पूर्व मुखी होकर आपको कुछ लकडिया ले लीनी है लकडि होंगी आम की और हवन समगरी लेजे जिसमें कि पिली सर्सों, लाल मिर्च और नीमबू 108 नीमबू आपको लेने है इस मंत्र का 108 बार जाब करते हुए ये सब कुछ आपको उस अगनी में स्वाहा करना है अपने सिर के उपर से clockwise ये सारी चीजें आपको घुमानी है 7 बार और उसके बाद एक बार ये मंत्र बोलकर आपको जो है वो सारी चीजें अगनी में डाल देनी है ऐसा करते जाएं और 108 बार तक ये क्रिया आपको दोहरानी है तो इससे होगा ये कि आप पर किया कराया कोई भी जादू टोना से भूत प्रेत किसी भी तरह का कुछ भी अगर नकारतमक उर्जा भी है तो वो भी कोसो दूर आप से चली जाएगी और ये इसलिए किया जाता है ताकि जिस किसी ने भी आपके उपर कोई तंत्र क्रिया की हो वो रिवर्स हो जाए तो ऐसे में आपको क्या करना है कि जब भी कभी पूर्णिमा आए अमवस आए तो उस रात आपको छोटा सा हवन करना है और उस हवन के बाद आप पाएंगे कि आपका जो शरीर है वो हलका सा हो गया है और इस मंत्र में जरा से भी तूर्टी ना कीजेगा इसको अच्छे से आपको याद कर लेना है मैं एक बार आपको बोल कर बता देता हूँ मंत्र एक बार फिर से सुन लीजे इस मंत्र को आपने 108 बार जब करना है पूर्व मुकी होकर और हवन की सामगरी जो जो मैंने आपको बताई है उसके साथ एक नीमबू लेकर आपको अपने सिर के उपर से गुमाना है क्लोकवाई साथ बार और उसके बाद इसको स्वाहा कर देना है हवन की अगनी में ये प्रयोग आपको हर पूर्णीमा और अमावस की रात करना होगा जब आप ये करेंगे तो उसके पहले ही दिन से आप इसका असर देख पाएंगे जो भी किया कराया होगा आपके उपर जो भी बंधन होगा वो सब तूट जाएगा यदि आप असमर्थ हों आपको समझ में ना आ रहा हो कैसे करना है कैसे नहीं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं ट्रिपल नाइन टूट फोर सोला पच्चिस पर तो ये सारा कुछ आपको देखशित पंडितों दुआरा किया कराया जो भी आपके उपर होगा वो हटाया जाएगा और इसके बाद आप पाएंगे कि आपकी बॉड़ी में एक नहीं ऊर्जा आ गई है कोई बिमारी नहीं रहेगी, कोई दारिद्र नहीं रहेगा बस आप सफूर्ती से भर जाएंगे और आप जो है सफलता की और अग्रसर हो जाएंगे मैंने बहुत से क्लाइंट्स को देखा है जिनका की बंधन किया हुआ था और हमारे इस प्रियोग के बाद जो है वो इतनी उचाई पर पहुँचे कि बस आप पीछे मुड़कर देखते ही नहीं है तो कई बार क्या होता है कि दुएश में आकर लोग एक दूसरे का बंधन कर देते हैं बंधन से होता ये है कि जो इनसान हो कितने ही पैर मार ले लेकिन अपने निर्धारित स्थान से कहीं नहीं जा सकता तो अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपका बंधन किया हुआ है तो आप इस मंत्र से अपना बंधन छुड़ा सकते हैं बहुत ही सरल विदी है कोई भी कर सकता है आप भी केजेगा और किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप कॉल कर सकते हैं और वाट्सअप नंबर भी यही है धन्यवाद